हेलो एवरीवन, मैं हूं CMA S.S. Pani। आज हम डिस्कस करेंगे सर्कुलर 178 ऑफ GST डेटेड 3 अगस्त 2022। ये जो सर्कुलर है इसमें बताया गया है GST applicability, liquidated damage, compensation, penalty, cancellation charges, late payment surcharge का ऊपर कब लगेगा कब नहीं लगेगा। और इसमें यह भी बताया गया है scope of entry at para five E of the schedule 2। ये para five E of schedule 2 में क्या एंट्री रहता है ना, इसमें बताया गया है ये एंट्री है agreeing to the obligation to refrain from an act और to tolerate an act और ए सिचुएशन और टू do an act. ये शेड्यूल 2 फाइव ई ऑफ CGST act में ये कंडीशन में ये जब एक्टिविटी होगा इसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना गया है। अगर सप्लाई ऑफ सर्विस होगा तो उसका ऊपर GST लगेगा। ये जो हमारा liquidated damage हो, compensation, penalty, cancellation charges, late payment surcharge etcetera, ये फाइव ई में आता है। डिपार्टमेंट कभी भी ये, ये शेड्यूल 2 फाइव ई इन्वोक करता है, उसका हिसाब से GST चार्ज करने के लिए बोलता है। तो अभी वो फाइव ई कब लगेगा कब नहीं लगेगा, कब ये इन्वोक करना चाहिए, वो बारे में इसमें बताया गया है। ये जो सर्कुलर में बताया गया, इसमें बताया जा रहा है अभी जब ये फाइव ई कब होगा, जब दो पार्टी का बीच में कोई कंट्रैक्ट होगा और दोनों पार्टी का बीच में एग्रीमेंट या कंट्रैक्ट होना चाहिए, और ये कंट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन का हिसाब से ये दोनों जो कंट्रैक्ट होगा उसका हिसाब से वो कोई रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट, क्योंकि इसमें जो फाइव ई में बताया गया रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट, एक का, कोई काम नहीं करेगा। सब for an example non compete fee, कोई एक जगह में दो पार्टी, दो ये पार्टी डिसाइड किए हम कंपीट नहीं करेंगे, तो एक पार्टी दूसरा पार्टी को नॉन कंपीट फी दे रहा है, रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट, वो काम नहीं करेगा, उसके लिए compensation मिल रहा है वो। या टॉलरेट एन एक्ट, अगर कोई किसी का से कोई, कोई दुकान का सामने किसी का दुकान है, उसका सामने कोई रेडी वाला कुछ रेडी लगा रहा है, उसके लिए उससे कुछ पैसा मिल रहा है वो दुकान वाले को, तो वो केस में टॉलरेट एन एक्ट, उसका जो दुकान का सामने वो रेडी वाला जो रेडी लगा रहा है उसको वो टॉलरेट कर रहा है, इसलिए उसको compensation मिल रहा है। या, या टू do an act, अगर हम कोई, अगर हम कोई पैसा लेके हम कोई काम लीगली हमको जरूरी नहीं करना चाहिए, सपोज हम जो, जो अभी सपोज कोई कंपनी है उसका जो एमिशन है, पोल्यूशन एमिशन है, ठीक है आज पर लॉ वो ये उसका एमिशन है, लेकिन फिर भी वो पैसा लेके अगर वो जो लोकेलिटी है, लोकल जो एरिया में वो फैक्ट्री है, वो लोकल पीपल उससे पैसा दिए, कुछ पैसा दिए, वो बोले आप जीरो एमिशन कीजिए, बिल्कुल ही पोल्यूशन नहीं आना चाहिए, लेकिन उसके लिए हम आपको कुछ पैसा देंगे। तो ये, ये केस में वो पैसा लेके सपोज वो, वो फैक्ट्री अभी जीरो एमिशन करेगा, बिल्कुल ही पोल्यूशन नहीं होगा, तो ये हो गया to, to do an act. ये जो फाइव ई में, फाइव ई में ये जो तीन कंडीशन है, तीन सिनारियो है, तब एप्लीकेबल होगा जब कंट्रैक्ट होगा दोनों का बीच में और उसके लिए कुछ कंसिडरेशन मिलेगा, कुछ पैसा मिलेगा, तब जाके फाइव ई एप्लीकेबल होगा। तो ये सर्कुलर 178 में ये क्लियरली मेंशन किया गया है कौन सा कंडीशन में ये एप्लीकेबल होगा फाइव ई, कब इसको इन्वोक करना है, हर जगह में ये इन्वोक नहीं होगा। Merely receipt of some payment, कुछ पैसा अगर हम मिल जा रहा है, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, कुछ नहीं है, तो उसका ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा, डिपार्टमेंट ये फाइव ई इन्वोक नहीं कर सकता है। अभी हम इंडिविजुअली देखते हैं कहाँ पे जीएसटी लगेगा, कहाँ पे जीएसटी नहीं लगेगा। अभी हम देखते हैं liquidated damage. Liquidated damage में क्या होता है, वो जब कोई दोनों पार्टी का बीच में कोई कंट्रैक्ट है और कोई एक ब्रीच करता है कंट्रैक्ट, इस एक पार्टी ब्रीच करता है कंट्रैक्ट, कंट्रैक्ट का हिसाब से काम नहीं करता है तो दूसरा पार्टी को लॉस होता है, वो केस में जो, जो पैसा मिलता है आज एक compensation, वो liquidated damage है। वो liquidated damage का ऊपर क्या ये टैक्सेबल होगा जीएसटी में? जीएसटी में ये टैक्सेबल नहीं होगा क्योंकि कोई ऐसा कंट्रैक्ट नहीं है। उसमें जो ये जो सर्कुलर में बताया गया liquidated damage, liquidated damage में जो पैसा आ रहा है ये just a mere flow of money, ये कोई सप्लाई नहीं है, तो सप्लाई नहीं है तो टैक्सेबल नहीं होगा। तो liquidated damage के ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा। कुछ एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे हम कुछ एग्जाम्पल लेते हैं liquidated damage का। Damages resulting from damage to property, कोई प्रॉपर्टी का डैमेज हो रहा है उसके लिए कोई negligence, piracy, unauthorised use of trademark, copyright, forfeiture of earnest money और, और penalty by builders to home buyers, ये सब कुछ एग्जाम्पल्स है जो जिसमें liquidated damage मिल रहा है। अगर liquidated damage मिलता है वो केस में वो, वो जीएसटी का परव्यू में नहीं आएगा, जीएसटी उसका ऊपर नहीं लगेगा। और लेकिन ये जो अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट ईएमडी जब हम कोई फॉरफिचर करेंगे, वो सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टी जब बेच रहे हैं वो टाइम में जो ईएमडी मिला है वो, या कोई गवर्नमेंट, कोई गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी जो बीड अमाउंट मिला था, जो उसको जो ईएमडी मिला था, कोई नेचुरल रिसोर्सेज कोई बीडिंग किया था, कोई पार्टी ईएमडी दिया था, वो फाइनली वो पैसा नहीं दे पाया, तो वो केस में अगर जो ईएमडी हम ये ईएमडी जो हम फॉरफिचर करेंगे वो liquidated damage में आएगा और उसका ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा। अभी हम नेक्स्ट देखते हैं late payment of surcharge fee. अभी हम बहुत कुछ ऐसा पेमेंट करते हैं सर्विसेज, जैसे कोई ये वाटर बिल हो गया या कोई हमारा कोई टेलीफोन बिल हो गया, ऐसा बहुत कुछ हम सर्विसेज का पेमेंट करते हैं with late payment fee. Suppose हम ड्यू डेट में पेमेंट नहीं कर पाए, लेकिन वो जो सर्विस प्रोवाइडर हमको ये फैसिलिटी दिया है, आप कुछ दिन का बाद भी विथ late payment फी या कोई इंटरेस्ट पेमेंट करके आप हमारा बिल पेमेंट कर सकते हैं। वो केस में जो हम late payment फी कर रहे हैं या कोई इंटरेस्ट दे रहे हैं, उसका ऊपर क्या जीएसटी लगेगा? इसमें इसका ऊपर जीएसटी लगेगा। ये ये, ये जो बताया गया है सर्कुलर में, क्योंकि ये जो प्रिंसिपल सप्लाई, जो सप्लायर ये जो सप्लाई दे रहा है वो नॉर्मली बिजनेस में ये ऐसा कंडीशन रहता है, ऑल ओवर वर्ल्ड ओवर ऐसा रहता है। अगर आप ड्यू डेट में पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, बाद में आप late payment फी या इंटरेस्ट पेमेंट करके आप पेमेंट कर सकते हैं, इसीलिए इसको सप्लाई माना जाएगा। तो इंटरेस्ट और late payment फी अगर कुछ पेमेंट करके हम कोई बिल पेमेंट कर रहे हैं तो वो सप्लाई माना जाएगा और वो उसका ऊपर GST लगेगा। कौन सा रेट में लगेगा? जो प्रिंसिपल सप्लाई, सपोज कोई हम टेलीफोन बिल लेट में late payment कर रहे हैं तो टेलीफोन बिल में जो GST रेट लगता है तो late payment फी या इंटरेस्ट अगर हम पेमेंट करते हैं उसका ऊपर भी सेम GST रेट लगेगा। तो late payment surcharge और फी या इंटरेस्ट हम जो भी पेमेंट कर रहे हैं उसका ऊपर GST लगेगा। नेक्स्ट cancellation charges, जब हम कैंसिलेशन कर रहे हैं, कोई होटल बुकिंग का कैंसिलेशन कर रहे हैं या कोई एंटरटेनमेंट इवेंट का कैंसिलेशन कर रहे हैं, क्या कोई जर्नी का कैंसिलेशन कर रहे हैं, जर्नी बाई रोड हो सकता है, रेल हो सकता है, बाई एयर हो सकता है, अगर हम वो कैंसिल कर रहे हैं, वो जो cancellation charges जो मिल, ये हम दे रहे हैं, कैंसिलेशन जो फीस है उसका ऊपर भी GST लगेगा, उसको भी ट्रीट किया गया है ना। ये जो, ये जो, ये जो सर्विस प्रोवाइडर्स है ये सब ऐसा फैसिलिटी देते हैं, ये कैंसिल करने के लिए ऐसा फैसिलिटी देते हैं, तो उसको ये सप्लाई माना जाएगा और उसका ऊपर GST लगेगा। और कौन सा रेट में लगेगा? प्रिंसिपल सप्लाई। अगर हम कोई रेलवे टिकट कैंसिल कर रहे हैं तो रेलवे टिकट बनने का टाइम में जो GST रेट लगा है तो रेलवे टिकट कैंसिलेशन का टाइम में जो cancellation charges का ऊपर भी वही GST रेट लगेगा। तो cancellation charges का ऊपर बुकिंग ऑफ होटल हो, एंटरटेनमेंट इवेंट हो या कोई जर्नी हो, वो टैक्सेबल होगा। अगर फुल अमाउंट भी, अगर कभी-कभी cancellation charges हम जो पहले कंसिडर, जो टिकट हम पेमेंट किए थे, टिकट जो हम बनाने का टाइम में जो पैसा दिए थे, कभी-कभी वो पार्टली cancellation charges लेते हैं, कभी फुल भी ये फॉरफीचर हो जाता है, पूरा बिल्कुल ही पैसा नहीं मिलता है, वो केस में भी पार्टली हो फुल हो जो भी हो उसका ऊपर GST लगेगा। अभी हम नेक्स्ट देखते हैं चेक डिजनर फाइन और penalty. अब जब चेक डिजनर होता है वो टाइम में भी कुछ अगर चार्जेस हम लेते हैं वो उसका ऊपर GST नहीं लगेगा, क्योंकि हमारा कोई कंट्रैक्ट नहीं था, आप वो कोई चेक ऐसा देगा जो डिजनर हो जाएगा, हमारा कंट्रैक्ट नहीं था डिजनर चेक रिसीव करने के लिए जो चेक बाद में डिजनर हो जाएगा, तो इसीलिए इसमें बताया गया है, ये सर्कुलर में बताया गया चेक डिजनर फाइन या penalty अगर कुछ हम ले रहे हैं तो उसका ऊपर GST नहीं लगेगा, वो टैक्सेबल नहीं है। अगर कोई penalty imposed for violation of law, अगर कोई penalty भी हम दे रहे हैं, कोई, कोई लॉ को हम वायोलेट किए हैं, कोई पोल्यूशन का लॉ को है वायोलेट किया, कोई लेबर लॉ को, कोई भी लॉ का अगर हम पेमेंट जो वायोलेट कर रहे हैं उसके लिए हम कोई हम दे रहे हैं, कोई penalty, penalty पेमेंट कर रहे हैं, वो भी टैक्सेबल नहीं है। तो Penalty imposed for violation of law, उसका ऊपर जीएसटी भी नहीं लगेगा। फॉरफीचर ऑफ सैलरी और पेमेंट ऑफ बॉन्ड अमाउंट, अगर कोई एम्प्लॉई नौकरी किया था वो टाइम में, उसको पहले जब नौकरी करने का टाइम है, ज्वाइनिंग का टाइम है, वो मिनिमम पीरियड काम करने के लिए बॉन्ड साइन किया था, सपोज दो साल बॉन्ड साइन किया था, मिनिमम दो साल में काम करूंगा, अगर उससे पहले बॉन्ड पीरियड पहले से वो निकल जाता है तो जितना अमाउंट उसको पेमेंट करना है एम्प्लॉयर को, या अगर उसका सैलरी है, सैलरी भी फॉरफीचर किया जाता है, वो केस में भी वो जो फॉरफीचर ऑफ सैलरी या जो बॉन्ड अमाउंट हमको रिसीव हो रहा है एम्प्लॉयर को, वो भी जीएसटी का परव्यू में नहीं आएगा, उसका ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा। Fixed capacity charges for power, जब हम कोई इलेक्ट्रिसिटी जो फिक्स चार्जेस देते हैं, अगर आप यूज किए करते हैं या नहीं करते, मिनिमम चार्जेस देना पड़ता है। आप यूज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी या नहीं करते हैं, पावर यूज करते हैं नहीं करते, वो मिनिमम चार्जेस जो हम पेमेंट करते हैं फिक्स चार्जेस, उसको, उसका ऊपर भी जीएसटी नहीं लगेगा, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी का ऊपर जीएसटी नहीं है, एग्जाम्प्ट है, तो वो फिक्स चार्जेस का ऊपर भी जीएसटी नहीं लगेगा। Compensation for not collecting toll charges या next compensation for cancellation of coal blocks, ये सब पुराना है, ओनली डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट में ये आज का डेट में कैसे करेंगे ये बताया गया, ये नॉर्मल सिनेरियो नहीं है। Compensation for not collecting, collecting toll charges, ये compensation गवर्नमेंट दिया था, एनएचआई दिया था डिमोनेटाइजेशन पीरियड में, तो उसका ऊपर भी जीएसटी लगेगा। Compensation for collecting toll charges by NHAI during demonetization period is consideration for service and taxable. जो ये नॉर्मल कंडीशन नहीं है, नॉर्मली नहीं होता है, डिमोनेटाइजेशन पीरियड में कुछ पीरियड के लिए हुआ था तो उसका ऊपर जीएसटी लगेगा। Compensation for cancellation of coal blocks, ये भी सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर का हिसाब से ये, ये कैंसिल हुआ था, बाद में कुछ compensation मिला था, उसके लिए भी ये सर्कुलर में बताया गया ये टैक्सेबल नहीं होगा। तो ये सर्कुलर 178 में डिफरेंट सिनेरियो में बताया गया है कब जीएसटी लगेगा, कब जीएसटी नहीं लगेगा। और जो entry five E of schedule 2 of CGST act, उसका बारे में इन डिटेल डिस्कस किया गया है। ये सर्कुलर 11 पेजेस का है, वो आप सीबीआईसी का वेबसाइट से भी वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.